ओस है इसलो बच्चो कैसे हो बढ़िया तो आज हम लोग क्या discuss करने वाले है आज हम लोग discuss करने वाले है बेस्ट बुक recommended for the session of 2223 ठीक है तो जो बच्चे बॉर्ड की त्यारी कर रहे हैं उनके मन में ये बहुत बड़ा प्रश्न होता है कि कौं सी बुक को solve करें और कौं सी बुक को नहीं ठीक है जो बच्छे 10th में जाते हैं वो एक उन्हें पता होता है कि इस बार उन्हें बोर्ड की परिछा देना है बोर्ड की exam देना है तो उनके लिए यह बहुत बड़ा टास्क हो जाता है कि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन करें ठीक है तो आप अच्छे से अच्छे मार्क्स को तभी गेन कर पाएंगे जब आपको कोई अच्छा गाइड करने वाला होगा आपको अच्छी बुक बताने वाला होगा ठीक है तो आज हम लोग वही डिसक करते हैं अगर आप अभी हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो आए उसका आपको नोटिपिकेसन मिल जाए ठीक है चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आगे बढ़ते हैं क्या बताया जाता है ठीक है रुख जाईए जरा उसके बाद फिर आप हम लोग देखते हैं मैस के लिए हम लोग कौन से बुक यूज करेंगे मैस के लिए हम लोग जो बुक लगाने करने के बाद NCRT बुक को अच्छे कंप्लीट करने के बाद हम लोग हम लोग किस बुक को सौल करेंगे हम लोग RD सर्मा को सौल करेंगे ठीक है तो अब सवाल उठेगा कि RD सर्मा RD सर्मत में तो बहुत सारे कोश्चन है और सारे कोश्चन को लगा पाना इतने कम समय में बहु ज़्यादा हमें पढ़ना रहता है ठीक है जो कि अगर देखा जाए तो 10th का स्लेवाद बहुत कम है ठीक है लेकिन जब आप उस क्लास में रहते हैं तो आपको स्लेवाद ज़्यादा ही लगता है ठीक है तो आपको कैसे सभी चीजों को पढ़ना है ठीक है तो पहले आप NCRT बुक को अच्छे से स्ौल कर लेंगे पहले आप लोग paister key book से स्अलव करने के बाद इसमें आपको में च Mich और प्याने के पहले जब ये पूरी book complete हो जाएगी तो आप वहां पर उसके बाद फिर previous year question उठाएंगे अब आपने इतना कर लिया इसमें आपके कितने marks आ जाएंगे इसमें आपके 95 marks 95 marks तो आपके बहुत असानी से आ जाएंगे कितने आ जाएंगे 95 marks तो आपके इतमें बहुत असानी से आ जाए हें ठीक है 100 marks हम लोग को चाहिए ठीक है तो 100 marks के लिए हम लोग क्या करेंगे 100 marks के लिए हम लोग NCRT के बाद NCRT के बाद हम लोग previous year जब उठाएंगे तो उसमें हमें कुछ ऐसे question मिलेंगे कुछ ऐसे question मिलेंगे जो कि repeated होंगे जो कि हर साल आ रहे होंगे तो हम उन्हें क्या करेंगे या वो question आ रहे होंगे या उसी type क्या रहे होंगे तो हम उन्हें RD सर्मा से लगाने की कोसिस करेंगे ठीक है अगर नहीं exercise आ रहे है तो कोई नहीं examples को लगाएंगे examples को अच्छे से समल लेंगे और जो बच्चे IIT के तयारी करना चाहते है 12 के बाद IIT करना चाहते है या फिर और कोई ब्रांच में जाना चाहते है ठीक है तो वो RD सर्मा को लगा सकते है जो बच्चे foundation की तयारी कर रहे हैं वो मैच के लिए RD सर्मा को लगा सकते है यह बहुत अच्छे वोक है इसमें जो number of problems है वो काफी ज़्यादा है variety of problems है लेवल 1 लेवल 2 लेवल 3 के problems है जब आप लेवल 2 और लेवल 3 के questions को लगा लेंगे उन्हें समय लेंगे तो आपका भी क्या होगा confidence काफी ज़्यादा हाई हो जाएगा और तब आपको ये NCRT के चोटे मोटे question मिलेंगे तो आप चुटकियों में इन्हें उड़ा देंगे ठीक है चुटकियों में इन्हें क्या करना है इन्हें तो उड़ा देना है चुटकियों में आप एक बार RD सर्मा को उठाईए तो जरूर लेकिन आपको क्या लगेगा आ इतनी मोटी इसे कैसे लगा है यह तो चाड़ साल में नहों और इसे लगाना है एक साल में ठीक है लेकिन लगाईए अच्छी बात है आप अगर नहीं लगा पा रहे हैं एक्सरसाइज नहीं लगा पा रहे हैं तो पहले examples को solve कर लीजे वही examples आप दिखान से कभी पढ़िये तो चीजों को वही examples के same type सिर्फ digit change करके सिर्फ digit change करके आपको सीधा कहां मिल जाएंगे एक सार साइज में मिल जाएंगे ठीक है तो इसलिए क्या बताया गया है इसलिए आप match के लिए RD सर्मा को लगा हैंगे कुछ chapter है जैसे trigonometry trigonometry आपकी strong होनी चाहिए क्योंकि 11th में भी आपको मिलेगे 12th में भी है ना तो trigonometry हर class में है इसलिए आप छोटे से ही आप 10th से ही अपना base बना लीजे trigonometry को इक्तम कर लेजिए फिजिक्स में भी आपको trigonometry मिलने वाली है ना ठीक है लंबे-लंबे problems मिलेंगे ठीक है उसमें trigonometric identities लगेंगी जो 10-12-15 formula हैं उन्हें अच्छे से याद कर लेजिए उन्हें derive करना आना चाहिए ना तो हर चीज पता होनी चाहिए trigonometry ratio निकालना आना चाहिए आपको हर एक चीज पता होनी चाहिए ठीक है तो मैस के लिए आप RD सर्मय को यूज कर सकते हैं या आरे सगरवाल को लगा सकते हैं लेकिन आपको अगर आपसे संभव नहीं है कि पूरी exercise को आप लगा पाएं ठीक है पूरी exercise को लगा पाएं तो कम से कम examples और अगर examples भी नहीं संभव हैं तो यह सबसे लास्ट option है अगर examples भी नहीं संभव आपसे लगा पाना तो आप क्या करेंगे जो previous year में जो question repeated हैं आप उन्हें RD सर्मा से बिलकुल अच्छे अगर रहता है कि chemistry के लिए कौन सी बूक फालू करें क्योंकि chemistry हमें पढ़ना ही नहीं पसंद है ठीक है chemistry में रियक्सन उन्हें कैसे याद किया जाए उन्हें कैसे समझा जाए ठीक है theory को कैसे पढ़ा जाए ncrt book को कैसे पढ़ा जाए एक बहुत बड़ा सौरह मोंगा इसके राइटर है अब बात यह होगी कि मार्केट में पचासों तरह कि किराब है हम इसी बुख को क्यों लगाए इसमें ऐसी क्या बात है कि हम इसी बुक को लगाए तो देखे दियान से देखे यहां पर एक छोटा सा पॉइंट लिखा गया है टाइम सेवर क्या यह हमारे time को कैसे बचाएगी वही तो हम चाहते कि हमारा time बच जाए अब हम time कैसे बचेगा तो ध्यान से सुनिए आपने जब ncrt book को ncrt book को अच्छे से पढ़ लिया तेयोरी को अच्छे से पढ़ लिया topics को अच्छे से cover कर लिया और साथ में notes बना लिया time time पर notes को revise करते ज ज्यादा chapter नहीं है 4-5 chapter है अगर आप सोचिए आप सोचिए हर हपते एक chapter को revise कर लेते हैं पूरा तो आपको कितने अच्छे से आपका syllabus complete होने वाला है जरा एक बार सोच के तो देखिए आपको पूरी book जबान पर रट जाएगी उसके बाद फिर आप new millennium science को उठाएं और इ आपको पॉइंट टू पॉइंट बाते पता चल जाएंगी जिससे आपका ज्यादा से ज्यादा समय बच जाएगा पाराग्राफ को पढ़ने में आपको जो समय लगता है वह बच जाएगा ठीक है और आप उसे और कहीं यूटिलाइस कर पाएंगे इसके बाद इसमें जो क जो paragraph पढ़ना पढ़ता है उससे आप बच जाएंगे उससे आप बच जाएंगे और आपको वहाँ पर paragraph नहीं पढ़ना पढ़ेगा और इस book का content है जो content है वो बहुत ही जादा अच्छा है बुक का content क्या है बहुत जादा अच्छा है ठीक है लेकिन मैं आपको पहले ncrt book को प त्टेक्स के लिए कि लिए हम क्या करेंगे एक लिए लखमीर सिंगान मंजीत कॉर्ण ने एक लिखी है कौन सिस्जांद पब्ली के सन लखमीर इसे हम लोग पढहेंगे एसे प् मत्रोषिजर होंगा आप बुक को उठाएंगे और paragraph by paragraph उसे पढ़ते चले जाएंगे जो फार्मूला मिलेगा उसे highlight कर लेंगे या कहीं short notes में लिख लेंगे उसके बाद फिर आपको problems मिलेंगी problems कहां की होंगी problems उसी book की आपको problems मिल जाएंगी जो कि आपने पिछले paragraph में पढ़ा है उन्हें अच्छे स physics का जो portion होता है वो सबसे ज्यादा easy होता है ठीक है सबसे ज्यादा easy होता है उसके बाद फिर आप science and CRT को उठाएंगे और जितने question है जितने 10 12 15 25 30 जितने भी question है आप उन्हें एक करके solve कर लेंगे ठीक है तो यहां पर आपको जो ज़्यादा मेहनत करनी है जो ज़्यादा म chemistry और बायो में अगर आपने अच्छे से मेहनत कर लिया chemistry और बायो में अगर आपने अच्छे से मेहनत कर लिया तो आपके 95 marks science में कहीं के नहीं गये है और यही percent यही marks आपके percent को decide कर देंगे क्योंकि सारे बच्चे सारे बच्चे मान के चलिए math और science में फश जाते हैं ठीक ह लेकिन आप physics और chemistry को नहीं आद कर सकते math को नहीं आद कर सकते ठीक है तो यह एक scoring subject होते हैं और percentage को decide करने वाले होते हैं ठीक है तो आपके अच्छी command होनी चाहिए कौन सी recommend कर रहे हैं इसका नाम है उसका नाम है क्या biology के लिए Скाहा वो सबसे ज़्यादा अच्छी है ठीक है biology के लिए आप ध्यान सुलिए के के लिए यहां पर आपको कौन सी बुक की गई है यहां पर आपको रिकमेंड करी गई है वह है यहां की बायोलोजी आप अच्छे से पढ़ लेंगे को सौल कर लेंगे अब बात आ जाती है कि हमने इस चांद के लिए इस चांद की हमने नहीं केमेस्ट्री ली और अब हम इस चांद की बायो क्यों ले ठीक है तो पता होगा आपको बायोलाजी में क्या होता नहीं कोश्चन बहुत लंबे आते हैं आपको थोड़ा सा अ मटेरियल चाहिए ठीक है फूड़ा से कंटेंट चीज invited चीजों को कर लिया है ठीक है तो आपको चीजे पता चल जाएंगे कि क्या important है और क्या नहीं और जब question आएगा तो आप वही important important point लिख देंगे और एक बड़िहा सा figure बना देंगे और आपके बड़िहा से number मिल जाएंगे ठीक है biology में आपको सिर्फ learn करना है चीजों को learn करना है questions को learn करना है ठीक है उसके बाद फिर अगर आप revision करना चाहते हैं करने के लिए आप science book को science की जो ncrt है इसे आप पढ़ सकते हैं साइंस की जो ncrt है वो पढ़ सकते हैं ठीक है उसके बाद फिर उसके बाद फिर क्या बताया गया है देहन से सुनिए उसके बाद फिर आपको बताया गया है कि इसके बाद आप साइज के इंसियारिटी बुक को कम्प्लीट कर लेंगे बाइयो लगी कर लेंग ठीक है तो इसके बाद मान कि लिए कि आपके हिंदी और इंग्लिज्स और इसेटी में अच्छे मार्स आई जाएंगे और उसके बात से आप मान के चलिए कि कम से कम 95 परसेंट मार्क्स आपके कहीं नहीं गएंगे 95% सोच के देखे कितने जादा होते हैं 95% और आपके आराम से 95 परसेंट तो आ पहुंच रहे हैं तो चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर दीजिये और अब हम लोग लग भग भग ठीक है और रहे हैं 400 subscriber हो चुकी है और लोगों ने 150 वीडिव डाल दिए हैं और यह देखें मैच के लिए आप हम लोगों ने classes start कर दी हैं जिसमें हम लोग किरन बूब को सॉल कर रहे हैं किरन बूब को कर रहे हैं और ध्यान से देखे ऐसा YouTube पे पहली बार हो रहा है कि किरन बुक को solution आपको मिल लहा है क्योंकि किरन बुक में 9500 question मतलब 9000 प्रस्टन किरन बुक में है तो किसी के लिए काम संभव नहीं है कि इतने जादा प्रस्टनों को YouTube पे बता देना ठीक है लेकिन हमने इस काम को ठाना है और ऐसा करके दिखाएंगे type 1 percentage चल लहा है type 1 percentage चल लहा है जिसमें हम लोग question 20 तक solve कर चुके हैं ठीक है यहाँ पर आपको आधर सर पहाते हैं को स्टार्ट कर देंगे और चैप्टर नंबर टू चैप्टर नंबर टू को डिसकस करेंगे ठीक है तब तक पढ़ते रहें all the very best